जगनात मंदीर का रहस्य क्या है? बगवान कृष्णा ने जब देह छोड़ी तो उनका आंतिम संसकार किया गया। उनका सारा सरेट तो पात तत्व में मिल गया लेकिन उनका रदे बिलकुल सामान्य एक जिंदा आदमी की तरह दड़क रहा था और वो बिलकुल सुरक्सित थ उनका रदे याद तक सरक्सित है जो बगवान जगनात की काटकी मुर्टी के अंदर रहता है और उसी तरह धड़कता है ये बाद बहुत कम लोगों को पता है। महाप्रभु का महा रहस्य सोने की जाडू से होती है सफाई महाप्रभु जगनात सी कृष्ण को कल्युक का वगवान भी कहते है। पुरी उडिसा में जगनात स्वामी अपनी बहन सुबद्रा और भाइबलराम के साथ निवास करते है। मगर रहस्य ऐसे है कि आद तक कोई न जान पाया। हर बार साल में महाप्रभु की मुर्ति को बदला चाता है। उस समय पुरे पुरी सहर में ब्लेकाउट के आ चाता है। यानि पुरे सहर के लाइट बंद की जाती है। लाइट बंद होने के बाद मंदीर परिसर को CRPF चारो और से गेर लेती है। उस समय मंदीर के अंदर thee आंधिर पुजारी के आखों में परिसर बंदी बंद होती है। फुरानी मुर्ति से बुर्म्प दात निकालता हैं और नई मुर्ति में डाल देता तो इसे आध तक इसे नहीं पता। हजारों सालों से एक मुर्ती से दुसरी मुर्ती में ट्रांसपर किया जा रहा है। एक अलोकिक पदात है, जिसको छुने मात्र से किसी इंसान के जिसम के चिथड़े उड़ जाए। इस ब्रह्म पदात का सबन पगवान सी कुष्ण से है। मगर ये क्या है, कोई नहीं चानता। पगवान जगनात और रन्य प्रतिमाये उसी साल बदली जाती है, जब साल में आसाड के दो महिने आते है। उगनी साल बाद यो अवसर आया है, वेसे कभी कभी चौज साल में भी एसा होता है, इस मोके को नव कलेकवर कहते हैं, मगर आज तक कोई भी पुजारिये नहीं बता पाया, कि महाप्रभु जगनात की मुर्ति में आखिर एसा क्या है। कुछ पुजारियों को कहना है कि जब हमने उसे हाथ में लिया, तो खरगोस जेसा उचल रहा था। आखों में पटी थी, हाथ में दस्ताने थी, तो हम सिर्क महसुस कर पाये। आज भी और साल जगनात यात्रा के उपलक्ष में सोने की जाडू से पुरी के राजा खुद जाडू लगाने आते है। पगवान जगनात मंदीर के सिह द्वार से पहला कदम अंदर रखते ही समुद्र की लहरों की आवाज अंदर सुनाई नहीं देती। जबकि आस्चर्यों में डाल देने वाली बात यह है कि चैसे ही आप मंदीर से एक कदम बाहार रखेंगे वेसे ही समुद्र की आवाज सुनाई देगी। आपने ज्यादातर मंदीरों के सिखर उपर पक्सी बेठे उट्टे देखे होंगे। लेकिन चगनात मंदीर के उपर से कोई पक्सी नहीं गुजरता। ज्यादा हमेशा हवा के उल्टी दिशा में लहराता है। दिन में किसी भी समय बगवान चगनात मंदीर के मुख्य सिखर की पढचाई नहीं बनती। सुदर्शन चक्र भी है जो हर दिशा से देखने पर आपके मुह आपकी तरब दिखता है पगवान जगनात मंदीर की रसोई में प्रसाद पकाने के लिए मिट्टी के साथ बरतन एक दुसरे के उपर रखे जाते हैं जिसे लकडी के आक से ही पकाया जाता है इस दोरां सबसे उपर रखे बरतन का पगवान पहले पकता है पगवान जगनात मंदीर में हर दीन बनने वाला प्रसाद भक्तों के लिए कभी कम नहीं पड़ता लेकिन हिरान करने वाली बात ये है कि जैसे ही मंदीर के पटबंध होते है वैसे ही प्रसाद भी खतम हो जाते है